Hello friends, I am back with my video number 16 I am Professor Yash Itesha from Science Academy ठीक है, आज का हमारा topic रहेगा Thoughts on life मैंने life को थोड़ा observe किया है और मिरको जो life से सीखने मिला मेरे observeants की अनुसार मैं वो आज तुम लोगों के साथ क्या कर रहा हूँ Share कर रहा हूँ चलो मैं start करता हूँ We always work for better tomorrow बराबर है आज हर कोई इंसान कल को सुधारने के पीछे मेनत कर रहा है कल को अच्छा बनाने के लिए पीछे मेनत कर रहा है बट में टुमारो कम्स पर जब कल आता है तुमारो आता है Instead of enjoying Enjoy करने के बदले We again think of better tomorrow तो वापस अपन वही चीज़ के पीछे लग जाते कि अपन उसको सुधारने के पीछे क्या आपन enjoy करना भूल जाते वो दिन पर बलकी वापस कल क्या करना है कल का क्या होगा उसी विचार में रह जाते We again think of better tomorrow Let's have a better today उसके बढ़ले इससे अपने को क्या सीख पता चलता है या क्या moral मिलता है कि अपने को खुद पे हमेशा भरोसा रखना चीए जो इदगीद जो दूसरे इदगीद एंविरमेंट है आउटसाइडर है उनके बोलने पे या उनके बोलने से अपना कोई मतलब capability या weakness नहीं होता है अपने को अपने पे करना चीए believe रखना चीए तो यह बहुत अच्छी story लगी मुझे तो मेरे को लगा तुमारे साथ share करो next जाता हूँ friends four beautiful thoughts on life चार मेरे को बहुत अच्छे thoughts पर मिले तो मैं तुमारे साथ share कर रहा हूँ look back and get experience पिछला तुमारा past देखो उसमें तुमने क्या lesson learn किया क्या mistake किये तो तुमारे को आगे के लिए क्या हो जाएगा experience हो जाएगा look forward and see hope आगे देखो तो तुमको क्या जिवन में मिलेगा दिशा मिलेगा direction मिलेगा hope मिलेगा look around इदगिद देखो find reality तुमको reality पता चलेगा क्या है क्या नहीं है और look within खुद में देखो तो तुम खुद को पाओगे find yourself beautiful thoughts है यह life के उपर next है reaches wealth is wisdom जो reaches wealth है उस क्या है wisdom जो strongest weapon है उसको क्या बोलता है patience best security अपने लिए क्या है faith most effective tonic सबसे effective tonic अगर देखने जाओगे तो यह सब कुछ क्या है इनसान के लिए free है इसके लिए कभी कोई चीज का अपने को pay नहीं करना है never complain about the difficulties in life कभी भी बगवान से जो भी difficulty आई है या जो भी life में तुमको difficulty face करनी पढ़ रही है उसके लिए कभी complain मत करो because director मतलब जो अपना god है जो director है always gives the hardest road to his best actor सबसे hard वाला role किसको देता है तो जो best actor होते है उनको ही वो role देता है तो उल्टा शुक्रियादा करना चीए जितना जल्दी सीखोगे उतना जल्दी जीवन में success पाऊगे तो अगर तुमको god ज्यादा challenges दे रहा है ज्यादा difficulties दे रहा है life में तो अभी उसका तुमको face करना है उसको अच्छे तौर पर अच्छे direction में लेना है कि जो भी god होता है जो hard roles है किसको देता है तो जो भी best actor होता है उसको देता है तो you are the best actor उनके लिए तो तुमको ये role दे रहा है निभाने के लिए तुमको अच्छे से निभाना है और ये last quote रहेगा आज का मेरा motivational कि life is beautiful life क्या है beautiful है ये वापस नहीं आने वाला है ना वो दीन वापस आने वाला है ना वो घंटा ना वो minute कुछ भी वापस नहीं आने वाला है अगेन इन ये और एंटार लाइफ पूरे जीवन में तो इसलिए fight को avoid करो एंग्रिनेस को छोडो and speak lovely to every person हर परसन के साथ क्या रहो lovely बात करो kindly रहो अच्छे से सब के साथ रहो गुल मिल कर और अच्छे से सब की मदद करो I hope सबको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है प्रेंट्स के साथ लाइक करो शेर करो और सब्सक्राइब करो Thank you